हेलो बच्चों, लास्ट ईयर जेई 2023 के अंदर जेई ने कुछ स्टेटमेंट वाले सवाल पूछे थे, statement one, statement two, assertion reasoning type के सवाल पूछे थे। जिन बच्चों को कंटेंट बहुत ही अच्छे से आता था उन बच्चों से भी वो वाले सवाल गलत हुए और उनकी रैंक पर अच्छा खासा फर्क पड़ा। ऐसा नहीं कि बच्चे को वो स्टफ नहीं आता, उसको सिर्फ और सिर्फ ये असर्शन रीजनिंग किस तरह से करना है ये नहीं आता। और ये इस तरह के जो सवाल हैं, अगर कोई कोई बच्चा अगर पहले से हैबिचुअल होगा तो बड़े आराम से वो बाकी बच्चों के मुकाबले 10-15 नंबर ज़्यादा ला सकता है और यही 10-15 नंबर आप लोग जानते हैं कि काफ़ी ज़्यादा रैंक डिटरमाइनिंग रहता है। तो हमने कॉम्पिटिशन के अंदर कुछ माइक्रो मैनेजमेंट किया है कि जिस तरह के सवाल बच्चों से ज़्यादा गलत होते हों, जो बच्चे कॉमन मिस्टेक्स करते हों, उनको एड्रेस करने के लिए कुछ इनोवेटिव पेपर्स बनाते हैं और हम हर वीक के अंदर इस तरह का कोई ना कोई एक इनोवेटिव पेपर आपके लिए लेके आएंगे। ये सारे बच्चों के लिए हैं जो बच्चे जो जेई 2024 के अंदर पेपर दे रहे हैं, चाहे वो प्रखर का हो, प्रवीण का हो, प्रबोध का हो, प्रबल का हो, ठीक है, सारे बच्चों के लिए। और इवन जो Test Series वाले बच्चे हैं उनके लिए भी ये पेपर सारे के सारे हमने इस तरह से मैनेज किए हैं। इस वीक एक पेपर लेके आए हैं जो आज अभी बड़ा दो बजे लाइव हो जाएगा या हो चुका होगा। उस पेपर के अंदर सिर्फ और सिर्फ असर्शन रीजनिंग ही होंगे, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स तीनों के। ये आपको आपका जो पोर्टल है उसमें माई एग्जाम सेक्शन के अंदर दिख जाएगा इस तरह से। पेपर का नाम है असर्शन रीजनिंग पीसीएम टेस्ट। अभी तो बंद है, दो बजे स्टार्ट हो जाएगा, तो आठ दिसंबर को दो बजे के बाद कभी भी आप इस पेपर को दे सकते हो। तीस सवाल पर चैप्टर सब्जेक्ट है, नाइन्टी क्वेश्चंस टोटल हैं, सारे क्वेश्चन करने, इसमें सेवेंटी फाइव नहीं करने, सारे करने, क्योंकि सारे स्टेटमेंट वाले सवाल हैं तो उनको करने में थोड़ा सा टाइम कम लगता है, तो सवाल हमने थोड़े से ज्यादा पूछे हैं। <clears throat> पेपर टोटल मिला के तीन सौ साठ नंबर का है, तीन सौ नंबर का नहीं है। ऑफ कोर्स है ना, इसके अंदर हमने जेई का जो पैटर्न है उसको फॉलो नहीं किया। जेई के पैटर्न के तो आपके पास पहले से खूब सारे पेपर हैं, सी क्यूब के पेपर हैं, है ना, बड़ा चैम्प के पेपर हैं, जो अपने आजकल फुल सिलेबस Test Series आपके पास है उसके पेपर हैं, तो वो आपके पेपर लगातार आपके जो पैटर्न है उसके हिसाब से। ये पेपर सिर्फ और सिर्फ इसलिए है कि बच्चे की जहां जहां गलती होती हो, बच्चा जिस तरह के सवालों से बहुत ज़्यादा डरता हो, उसको उसके लिए थोड़ा सा हैबिचुअल करने के लिए। तो कोई बच्चा अगर मान लो कि नब्बे सवाल असर्शन रीजनिंग के करता है, स्टेटमेंट वन स्टेटमेंट टू के अगर नब्बे सवाल तीन घंटे के अंदर बैठ के करता है और उसके बाद जो सवाल गलत हुए उनको आराम से इत्मीनान से वापस से सॉल्व करता है, तो मैं बिल्कुल मान के चलता हूं कि इस तरह के सवालों को करने के लिए जो एप्टीट्यूड उसे चाहिए, जो स्किल्स उसे चाहिए, उसे बड़े आराम से डेवलप हो जाएंगी। और मैं बहुत श्योर हूँ कि जेई के अंदर एक्चुअल में जब असर्शन रीजनिंग सवाल आएगा तो अपने वाले जो बच्चे हैं आप लोग जो है वो बाकी बच्चों के मुकाबले थोड़ा सा बेटर करोगे। इसी तरह से हमने अगले वीक के लिए, उससे अगले वीक के लिए भी कुछ चीज़ें सोच रखी हैं और ये सारे के सारे काफ़ी माइक्रो मैनेजमेंट वाले चीज़ें हैं जिसके अंदर हमने ये सोच रखा है कि बच्चे के नंबर कहाँ कटते हैं। जैसे बच्चे के नंबर कटते हैं कि वो एनसीईआरटी नहीं पढ़ता, तो आप ना एनसीईआरटी पढ़ना स्टार्ट कर देना, फिजिक्स की, केमिस्ट्री की, मैथ्स की, ठीक है। फिर एक पेपर ऐसा होगा जिसमें सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी से ही सवाल पूछेंगे, है ना, कोई लाइन होगी उस पर सवाल पूछ लेंगे, क्योंकि ऐसे सवाल भी जेईई में पूछते हैं, बिल्कुल एकदम इंफॉर्मेशन बेस्ड काइंड ऑफ सवाल, तो वो वाले सवाल भी आपसे पूछ लेंगे एक पेपर के अंदर। इसी तरह से बच्चे उस तरह के कई सवाल जो होते हैं ना, जिसमें मैच तो कलम होते हैं और नीचे फिर मैच तो कलम को सिंगल चॉइस कन्वर्ट, सिंगल चॉइस में कन्वर्ट कर रखे होते हैं, तो कई बच्चों को उस तरह के सवाल करने की एक्सपर्टीज ही नहीं होती, तो सिर्फ और सिर्फ एक पेपर इस तरह का भी आपका इनोवेटिव पेपर ले लेंगे। ऑफकोर्स ये जो पेपर होंगे ये हमारे एक्चुअल जो पैटर्न है जेईई का उससे डिफरेंट है, ये तो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है कि आप थोड़े से और बेटर तरीके से प्रिपेयर हो जाओ कि इस तरह के सवालों को फेस कैसे करना है, ठीक है। ऐसे में <clears throat> आपकी और कोई रिक्वायरमेंट हो आप बिल्कुल बता सकते हो। हम आपकी जो परफॉर्मेंस है उसको लगातार एनालाइज करते रहते हैं और हम चेक करते रहते हैं कि किस तरह के सवाल बच्चा अच्छे से नहीं कर पा रहा है। हम आपको उस तरह के सवाल को और ज़्यादा बेटर तरीके से फेस करने के लिए तैयार कर रहे हैं। और जैसे ही आप जेईई में एक्चुअल पेपर देखोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि हाँ यार, कॉम्पिटिशन में जो भी मुझे टेस्ट मिले, चाहे वो मुझे सी क्यूब चैम्प इनके टेस्ट मिले हों, चाहे जो फुल सिलेबस Test Series है उसके टेस्ट हो, वो सारे के सारे टेस्ट मेरे को इस तरह से हैबिचुअल बना चुके हैं कि ये वाला पेपर बिल्कुल मेरा देखा दिखाया लग रहा है, कोई डीमंस इस पेपर के अंदर मुझे नहीं दिख रहे हैं, बिल्कुल एकदम देखा दिखाया ऐसा ही है, बस मुझे तो एक प्रोसीजरल पेपर लग रहा है और मैं अच्छा इसके अंदर कर लूंगा। तो इस पेपर को अच्छे से देना, ठीक है। कोई बच्चा कहता है कि सर मेरे तो एसोसिएशन रीजनिंग बहुत ही अच्छी है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, तो ना दो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मोस्टली बच्चा ऐसा होगा जो कहेगा कि सर मुझे स्टेटमेंट वन स्टेटमेंट टू के सवालों में दिक्कत आती है, तो ये पेपर करने के बाद वो दिक्कत मुझे ऐसा लगता है कि नाइन्टी परसेंट तो खत्म हो ही जाएगी, ठीक है। और भी आपकी जो दिक्कतें होंगी उनके स्पेसिफिक लगातार आपको हर वीक में एक आधा टेस्ट आपको लगातार मिलता रहेगा, ये जो फुल सिलेबस Test Series है इसके अलावा, ठीक है। तो पढ़ाई करते रहिएगा और इनको ढंग से यूज करना। बेटा ये अपने कंपटीशन डिजिटल वाली ऐप के ऊपर है, माई एग्जाम सेक्शन के अंदर। चलिए बाय, पढ़ते रहिएगा।